अस्सलाम वालेकुम grade five, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग पढ़ रहे हैं अपना यूनिट नंबर टू जिसका नाम है Computer Memory. तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कि प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, तो आज हम देखेंगे कि Secodary memory क्या होती है। तो चलिए लेक्चर की तरफ। जी स्टूडेंट्स, तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा कि प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, आज हम देखेंगे कि Secodary memory क्या होती है। तो स्टूडेंट्स, प्राइमरी मेमोरी में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? प्राइमरी मेमोरी की हम लोगों ने दो टाइप्स पढ़ी थी, जो कि क्या थी, रैम और रोम। और स्टूडेंट्स, हम लोगों ने बात की थी कि प्राइमरी मेमोरी कहाँ होती है। प्राइमरी मेमोरी होती है आपके सीपीयू पर, ठीक है, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट पर ही होती है। लेकिन स्टूडेंट्स, Secodary memory अलग होती है। Secodary memory को हम इसीलिए एक्सटर्नल स्टोरेज भी कहते हैं। जैसे हम लोगों ने कहा था कि प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी होती है इंटरनल स्टोरेज या इंटरनल मेमोरी, और Secodary memory को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सटर्नल मेमोरी या फिर एक्सटर्नल स्टोरेज। तो देखिए एक्सटर्नल स्टोरेज क्या होती है। Secondary memory is also known as external memory. Secondary memory को हम और क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, हम इसे कहते हैं एक्सटर्नल मेमोरी। आगे देखिए, it stores data permanently. हम लोग इसमें परमानेंट डाटा स्टोर करते हैं। जिस तरह से हम लोगों ने कहा था कि रैम का डाटा आपका जब Computer टर्न ऑफ होता है तो उसका डाटा वैनिश हो जाता है, लेकिन स्टूडेंट्स हमारी एक्सटर्नल स्टोरेज जो है वो उसका डाटा वैनिश नहीं होता, बल्कि वो परमानेंटली सेव्ड रहता है। आगे देखिए, Your personal files and files and programs used to run the computer are stored in it. अब हम बात करेंगे कि हमारी एक्सटर्नल स्टोरेज में या फिर हमारी सेकेंडरी स्टोरेज में किस तरह की फाइल सेव होती हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारी personal files, your personal files यानी कि जो हमारी पर्सनल डाटा होता है, हमारी कुछ फाइल्स होती हैं, जैसे हम लोगों ने अपने कंप्यूटर्स में स्टोर किए होते हैं ना, कोई म्यूजिक फाइल स्टोर की होती हैं या हम लोगों ने अपनी असाइनमेंट्स की फाइल स्टोर की होती हैं। तो स्टूडेंट्स वो क्या होती हैं, वो होती हैं हमारी पर्सनल फाइल्स, यानी कि जो हमारे काम करने के लिए ज़रूरी होती हैं। हम लोगों ने भी तो Computer के साथ इंटरेक्ट करना है ना, Computer पर काम करना है। तो स्टूडेंट्स ऐसी फाइल्स जो कि आप लोगों के लिए ज़रूरी हैं वो क्या हैं, वो हैं आपकी पर्सनल फाइल्स। आगे देखिए, and files and programs used to run the computer, और इस तरह की फाइल्स और इस तरह के प्रोग्राम्स जो कि इस्तेमाल होते हैं Computer को रन करने के लिए, वो कहाँ सेव होते हैं, वो भी एक्सटर्नल स्टोरेज में सेव होते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम देखेंगे कि एक्सटर्नल स्टोरेज की टाइप्स क्या हैं। तो चलिए देखिए, जी स्टूडेंट्स, तो हम लोग अब पढ़ने वाले हैं एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइसेस कि कौन सी ऐसी डिवाइसेस हैं जिन पर हम लोग अपना एक्सटर्नल डाटा स्टोर कर सकते हैं। हम लोगों ने पढ़ा था कि प्राइमरी मेमोरी की कौन कौन सी डिवाइसेस थी स्टूडेंट्स, वो थी रोम और रैम। रैम एक ऐसी डिवाइस है जिसके ऊपर जो डाटा सेव होता है वो कुछ देर के बाद जब आप लोगों का Computer ऑफ होता है तो वो वैनिश हो जाता है। और स्टूडेंट्स रोम कौन सी डिवाइस है? रोम एक ऐसी डिवाइस है जिसके ऊपर डाटा तब राइट होता है जबकि हमारा Computer मैन्युफैक्चर हो रहा होता है। तो स्टूडेंट्स Computer को चलाने के लिए जो डाटा चाहिए होता है और ऐसी डाटा फाइल्स जो कि हमारे प्रोग्राम्स, हमारे प्रोग्राम्स कौन-कौन से हो सकते हैं जो यूज़ करते हैं हम लोग अपनी वर्किंग करने के लिए, जैसे कि हम लोग Computer पर काम करने के लिए यूज़ करते हैं एम एस पेंट, या फिर हम यूज़ करते हैं नोट पैड वगैरह राइटिंग के लिए यूज़ करते हैं ना। और स्टूडेंट्स इसके अलावा और हम लोग Computer लैंग्वेजेस वगैरह जो भी यूज़ करते हैं वो सारा डाटा कहाँ सेव होता है स्टूडेंट्स, वो सेव होता है एक्सटर्नल स्टोरेज में। अब हमने देखना है कि एक्सटर्नल स्टोरेज की कौन-कौन सी डिवाइसेस हैं जिनमें हम लोग अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स वो है hard disk, floppy disk, CDs, DVDs और क्या है पेन ड्राइव्स। तो स्टूडेंट्स ये कुछ डिवाइसेस ऐसी हैं जिनको हम लोग इस्तेमाल करते हैं अपना डाटा स्टोर करने के लिए। Hard Disk स्टूडेंट्स इनमें से ऐसी डिवाइस है जो कि आप लोगों के Computer में परमानेंटली होती है, लेकिन जो बाकी की डिवाइसेस हैं स्टूडेंट्स वो रिमूवेबल डिवाइसेस हैं। ठीक है, Floppy disk भी रिमूवेबल है, सीडीज भी रिमूवेबल होती हैं, डीवीडीज और पेन ड्राइव्स, ये सब ड्राइव्स जो हैं ये रिमूवेबल होती हैं सिवाय Hard Disk के। Hard Disk हमारे कंप्यूटर्स में परमानेंटली होती है और इसको रिमूव करना उतना आसान नहीं होता जितना कि इन बाकी डिवाइसेस को करना होता है। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि ये बाकी डिवाइसेस क्या हैं, ये हैं पोर्टेबल स्टोरेज डिवाइसेस। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं कि Hard Disk क्या होती है। तो देखिए hard disk, hard disk have large storage capacity. Students hard disk एक ऐसी स्टोरेज डिवाइस है जिसकी सबसे ज्यादा लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी होती है। इसमें हम बहुत सारा डाटा अपना स्टोर कर सकते हैं। आगे देखिए students, all the programs required to work on the computer are stored here. तो स्टूडेंट्स वो सारे प्रोग्राम्स जो कि हमारे लिए ज़रूरी होते हैं Computer पर काम करने के लिए वो कहाँ स्टोर होते हैं? वो स्टोर होते हैं Hard Disk में। जैसे कि सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम क्या है Computer को यूज़ करने के लिए, वो है ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि विंडोज़। तो स्टूडेंट्स विंडोज़ कहाँ स्टोर होती है? विंडोज़ स्टोर होती है Hard Disk में। उसके अलावा जितने भी प्रोग्राम्स हैं जो कि हम लोग इस्तेमाल करते हैं Computer पर काम करने के लिए वो सब यहाँ स्टोर होते हैं। जैसे कि नोटपैड और लोगो, लोगो लैंग्वेज के बारे में हमने पढ़ा था ना, एम एस डब्ल्यू लोगो। तो स्टूडेंट्स ये भी कहाँ सेव होती है? ये भी Hard Disk में सेव होती है। और इसके अलावा एम एस वर्ड भी यहीं सेव होता है। तो स्टूडेंट्स वो सारे प्रोग्राम्स जो कि हम लोग इस्तेमाल करते हैं कंप्यूटर्स के साथ इंटरेक्ट करने के लिए वो कहाँ स्टोर होते हैं? वो स्टोर होते हैं Hard Disk में। तो आगे देखिए, It is consisted on several disc called platters. तो स्टूडेंट्स प्लेटर्स क्या हैं? प्लेटर्स हैं वो छोटी छोटी डिस्क जो कि इस Hard Disk पर होती हैं, ठीक है। अब देखिए कि वो डिस्क क्या होती हैं। They are rotated at high speed. वो हर डिस्क जो है वो क्या करती है, वो हाई स्पीड पर रोटेट कर रही होती है। और वो किस तरह से रोटेट करती है आगे देखिए, ड्राइवन बाय स्पिंडल मोटर। तो स्टूडेंट्स एक स्पिंडल मोटर होती है जो कि क्या करती है, इन छोटी छोटी डिस्क को हाई स्पीड पर रोटेट करती रहती है, ठीक है। आगे देखिए, each disc surface has its own read and write head. तो स्टूडेंट्स हर डिस्क का, जो कि हम छोटी छोटी डिस्क की बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उस हर डिस्क के ऊपर क्या होता है, अपना रीड एंड राइट हेड होता है। यानी कि हर डिस्क के ऊपर अलग-अलग आप लोग अपना डाटा राइट और रीड कर सकते हैं। आगे देखिए, they can operate simultaneously, यानी कि स्टूडेंट्स ये सारी की सारी डिस्क जो हैं वो एक टाइम पर काम कर सकती हैं। उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि सब डिस्क के रीड एंड राइट हेड्स एक ही टाइम पर काम कर रहे होते हैं तो डाटा ट्रांसफर की स्पीड ज्यादा बढ़ जाती है। देखिए स्टूडेंट्स आगे, it has the capacity to store up to 4 TBs। तो स्टूडेंट्स हमारी Hard Disk कितना डाटा स्टोर कर सकती हैं, 4 टीबीज तक का डाटा स्टोर कर सकती हैं। 4 टीबीज यानी कि 4 टेराबाइट्स, और एक टेराबाइट कितना होता है स्टूडेंट्स, 1024 गीगाबाइट्स मिलकर बनाते हैं 1 टेराबाइट। और हमारी Hard Disk कितना डाटा स्टोर कर सकती है, 4 टेराबाइट्स तक डाटा स्टोर कर सकती है। सारी की सारी Hard Disk 4 टेराबाइट्स तक स्टोर नहीं करती हैं स्टूडेंट्स। Hard Disk की कैपेसिटी वेरी करती है हर Computer के हिसाब से। हो सकता है कि आपके Computer की कैपेसिटी थोड़ी कम हो और मेरे Computer की कैपेसिटी थोड़ी ज़्यादा हो, तो स्टूडेंट्स Hard Disk की कैपेसिटी वेरी कर सकती है, लेकिन ये कहाँ तक डाटा स्टोर कर सकती है, ये 4 टीबीज तक डाटा स्टोर कर सकती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ज़रा अपनी स्क्रीन्स पर देखिए जी, ये पिक्चर जो आप लोगों को नज़र आ रही है स्टूडेंट्स, ये क्या है, ये है एक Hard Disk. जी स्टूडेंट्स अब ज़रा एक और पिक्चर देखिए। अब आप लोगों को Hard Disk का इंटरनल स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है। आप लोग छोटी-छोटी डिस्क देख सकते हैं। जी स्टूडेंट्स हम लोगों ने अभी बात की थी कि प्लेटर्स क्या होते हैं। प्लेटर्स होते हैं ये छोटे-छोटे डिस्क जिनके अपने रीड एंड राइट हेड्स होते हैं, और स्टूडेंट्स ये सारी की सारी डिस्क एक ही टाइम पर काम कर सकती हैं। तो अगर हमारे पास एक ही बड़ी सी Hard Disk होती, एक ही डिस्क जिसके ऊपर आप लोग रीड और राइट कर सकते हैं, तो स्टूडेंट्स उसकी स्पीड ज़्यादा फास्ट हो सकती है या फिर इसकी स्पीड ज़्यादा फास्ट होगी जो कि कंसिस्ट करती है छोटी-छोटी डिस्क पे। जी स्टूडेंट्स ये डिस्क जो कि छोटी-छोटी डिस्क पर कंसिस्ट करती है उसकी स्पीड ज़्यादा फास्ट होगी। वो क्यों होगी? क्योंकि ये सारी की सारी डिस्क एक ही टाइम पर काम कर सकती हैं। आगे देखिए स्टूडेंट्स हम क्या पढ़ने वाले हैं।
जी स्टूडेंट्स, तो अब हम पढ़ने वाले हैं floppy disk के बारे में। ठीक है, हम लोगों ने पहले पढ़ा Hard Disk के बारे में। Hard Disk हमारे Computer में परमानेंटली एग्जिस्ट करती है, लेकिन स्टूडेंट्स Floppy disk हमारे कंप्यूटर्स में परमानेंटली एग्जिस्ट नहीं करती। Floppy disk होती हैं पोर्टेबल डिवाइसेस। पोर्टेबल का मतलब क्या होता है? पोर्टेबल का मतलब होता है easy to carry and easy to use. तो देखिए Floppy disk क्या होती है। It can only store small amount of data. तो स्टूडेंट्स जिस तरह से हमने बात की थी कि hard disk large amount of data store कर सकती हैं, लेकिन Floppy disk क्या करती हैं? Floppy disk सिर्फ थोड़ा सा ही डाटा स्टोर कर सकती हैं। आगे देखिए, it is used to store the file safely. Students ये क्या करती हैं? ये हमारी फाइल्स को बहुत सेफली स्टोर करती हैं। ठीक है, आगे देखिए students, it is a thin piece of plastic coated with magnetic material. तो स्टूडेंट्स अब है हमारी Floppy disk का स्ट्रक्चर, वो क्या होता है? Floppy disk होती है एक छोटा सा प्लास्टिक का पीस जो कि मैग्नेटिक कोटेड होता है। ठीक है, आगे देखिए, it can be used to transfer and carry the data. तो स्टूडेंट्स जिस तरह से हम लोगों ने बात की थी कि Floppy disk होती हैं पोर्टेबल डिवाइसेस, तो स्टूडेंट्स हम इनको एक जगह से दूसरी जगह कैरी करके ले जा सकते हैं, इनके ऊपर हम अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं, एक Computer से दूसरे Computer में हम अपना डाटा ट्रांसफर भी कर सकते हैं। आगे देखिए, nowadays they are not in common use. अब हम लोग Floppy disk को इतना ज़्यादा यूज नहीं करते and they are replaced by CDs and DVDs. और स्टूडेंट्स हम लोगों ने Floppy disk को रिप्लेस कर दिया है किन डिवाइसेस से? सीडीज और डीवीडीज से। यानी कि हम लोग आजकल के दौर में Floppy disk ज़्यादातर यूज़ नहीं करते और हम क्या यूज़ करते हैं उनकी जगह पे? उनकी जगह पे हम लोग प्रेफर करते हैं सीडीज और डीवीडीज को। क्यों? क्योंकि सीडीज और डीवीडीज Floppy disk की निस्बत ज़्यादा फास्टर होती हैं और ज़्यादा डाटा स्टोर करती हैं। तो देखिए हम Floppy disk में कितना डाटा स्टोर कर सकते हैं। Floppy disk can store only up to 1.44 MBs. MBs क्या होते हैं? एमबीज होते हैं मेगाबाइट्स। और एक Floppy disk कितने मेगाबाइट स्टोर कर सकती है? ओनली 1.44 मेगाबाइट्स। तो स्टूडेंट्स ये तो बहुत ही कम है ना। जिस तरह से हम लोगों ने बात की थी Hard Disk कितना डाटा स्टोर करती थी, 4 टीबीज तक डाटा स्टोर कर सकती है, और Floppy disk कितना कर सकती है? सिर्फ 1.44 एमबीज तक। क्योंकि स्टूडेंट्स इसकी स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम होती है, इसीलिए अब हम लोगों ने Floppy disk को यूज़ करना तकरीबन बंद कर दिया है और हम लोगों ने इसको रिप्लेस कर दिया है किन डिवाइसेस से? सीडीज, डीवीडीज और पेन ड्राइव से। तो स्टूडेंट्स आज का लेक्चर इतना ही था, बाकी की स्टोरेज डिवाइसेस हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।